Welcome back to my channel. तो आज मैं आप सबके लिए लेके आ गई हूँ Holi स्पेशल नमकीन की रेसिपी। और ये नमकीन बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है, बहुत ही instant बन जाता है। तो यहाँ पे मैंने चार पांच आलू को छील के और वॉश करके ले लिया है। यहाँ पे chuda ले लिया है और यहाँ पे ले लिया है mungfali. तो आप देख सकते हैं मैंने एक कटोरी के करीब mungfali लिया है और यहाँ पे Lal mircha powder और काला namak। आप चाहें तो कोई सा भी namak इसमें यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे हम लोग aalu को कद्दूकस करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने कौन सा कद्दूकस लिया है, आप कोई सा भी जो भी आपके पास अवेलेबल हो उसका यूज़ करें। और यहाँ पे aalu को ना कद्दूकस कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने aalu को कद्दूकस करना स्टार्ट कर दिया है और आगे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा aalu जो है वो किस तरह से कद्दूकस होके रेडी हुआ है। तो बस आप इसी तरह से ना सारे ही aalu को कद्दूकस कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने सारे ही aalu को कद्दूकस कर लिया है और इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। तो मैंने इसके, इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब इसमें हम लोग डालेंगे हल्का गर्म पानी और उसको, उस पानी से aalu को वॉश करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने aalu को वॉश करना स्टार्ट कर दिया है और aalu को ना दो तीन बार ऐसे ही पानी से वॉश कर लेंगे। और वॉश करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो aalu है इस तरह से रेडी हो जाएगा। तो बस यहाँ पे ले लिया है मैंने एक क्लीन कपड़ा, आप कोई सा भी क्लोथ यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे क्लीन क्लोथ यूज़ किया है, उसी पे सारे ही aalu को इस तरह से फैला दूंगी। आप चाहें तो पंखे के नीचे भी इसे रख सकते हैं। मैंने 10 मिनट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ दिया है। और यहाँ पे तेल जब बहुत ही अच्छे से गर्म हो जाएगा तो फ्लेम हाई रहेगा और इसी में हम लोग aalu को इसके अंदर डाल देंगे तलने के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने aalu को फ्राई करना स्टार्ट कर दिया है। और यहाँ पे मेरा जो aalu है वो फ्राई हो जाएगा और कुछ देर के बाद, मतलब थोड़ा टाइम तो लगेगा ही, 10-15 मिनट के बाद हमारा जो aalu है वो बहुत ही क्रिस्पी सा रेडी हो जाएगा। तो बस आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे aalu को फ्राई कर लिया है। और फ्राई करने के बाद इसी तरह से जितने भी aalu को आपने कद्दूकस करके रखा था सारे ही aalu को इस तरह से फ्राई करना स्टार्ट कर लेंगे। तो धीरे-धीरे करके सारे ही aalu को फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, दस दस मिनट के अंदर ही सारे ही aalu हमारे बहुत ही क्रिस्पी से रेडी हो जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना क्रिस्पी सा ये फ्राई हो गया है। तो बस इसे हम लोग निकाल लेंगे एक प्लेट में। मैंने यहाँ प्लेट पे भी क्लॉथ लगा के इसको रखा था, आप चाहें तो कोई पेपर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो बस यहाँ पे मैंने चूड़े को भी यहाँ पे फ्राई कर लिया था और हमारा chuda भी जब फ्राई हो जाएगा ना तो उसको इस स्टेज पे तुरंत ही निकाल देंगे। बस उसको पा-, oil में डालेंगे और निकाल लेंगे, ज़्यादा देर तक नहीं छोड़ेंगे। और उसके बाद यहाँ पे ले लेंगे mungfali. तो एक कटोरी mungfali मैंने पहले ले लिया था, आपको बताया था, और उसे भी यहाँ पे फ्राई कर लेंगे। और जब हमारा mungfali fry हो जाएगा, आफ्टर 5 मिनट्स हमारी mungfali भी फ्राई हो जाएगी, तो उसे भी एक प्लेट में निकाल लेंगे।
और प्लेट में निकालने के बाद चलते हैं आगे की तरफ। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देती हूँ कि जो हमारा आलू है कितना क्रिस्पी सा रेडी हो गया है, देख सकते हैं। तो बस अब इसमें हम लोग मिक्स कर देंगे mungfali और जो हम लोग ने तल के रखा था, और यहाँ पे चूड़े को ऐड कर देंगे। chuda mungfali ऐड करने के बाद इसमें ऐड करेंगे काला नमक। आप चाहें तो कोई सा भी नमक यूज़ कर सकते हैं, सेंधा नमक भी यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप व्रत के लिए बना रहे हो तो इसमें chuda मत डालें। तो बस यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसमें डाला है Lal mircha powder, काला नमक और सारी ही चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पे हमारी instant सी नमकीन बनके रेडी हो गई है। तो आप बनाएं और इन्जॉय करें Holi में, और बड़ा ही अच्छा लगेगा खाने में। तो आप भी अपने घर पे ज़रूर try करें। तो देखा आपने कितना इजी था ना इसे बनाना। तो ऐसी बहुत सारी रेसिपी मैं लेके आती रहती हूँ। तो मेरी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट तो ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ।